संतुष्टः सततम योगी यतात्मा दृढ़ निश्चयः मयि अर्पित मनोबुद्धिर्यो मद्भक्तः समे प्रियः। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के बारहवें अध्याय का चौदहवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, संतुष्टः सततम योगी, अर्थात निरंतर संतुष्ट योगी, यतात्मा दृढ़ निश्चय, अर्थात आत्मा में नियंत्रित दृढ़ निश्चय वाला, मयि अर्पित मनोबुद्धिर्यो, अर्थात मुझे अर्पित करने वाला मन और बुद्धि को, मद भक्त समे प्रिय, अर्थात वो मेरा भक्त मुझे प्रिय होता है। तो पिछले श्लोक में श्री कृष्ण ने आरंभ किया था अपने भक्तों का वर्णन करना, तो उसी विचार को यहाँ पे वो आगे बढ़ाते हैं और वो यहाँ पे कहते हैं कि योगी जो जीवन में अपनी स्थिति से संतुष्ट रहता है, जो आत्मा में ही नियंत्रित रहता है दृढ़ निश्चय के साथ, जो अपनी मन और बुद्धि को मुझे अर्पित कर देता है, ऐसा मेरा जो भक्त होता है वह मुझे प्रिय होता है। और इसी को लेकर के पिछले श्लोक में भी श्री कृष्ण ने बोला था कि वो व्यक्ति ऐसा होता है जो कि किसी से द्वेष नहीं करता, सबके प्रति वह करुणा का भाव रखता है, सुख और दुख में समान रहता है और सबको क्षमा कर देता है। तो ये सभी जो यहाँ पे गुण थे उनको एक साथ में देख करके यहाँ पे हमें समझना चाहिए कि किस प्रकार के गुण ऐसे होते हैं जो कि भक्त के होते हैं, श्री कृष्ण का जो भक्त होता है। अब यहाँ पे आप समझिए कि इस प्रकार का जो व्यक्ति होगा, यदि आप देखें एक सामान्य व्यक्ति के लिए यदि आप देखें तो उसको इस प्रकार के व्यक्ति का जीवन जो है वह बहुत ही सरल सा प्रतीत होगा। ऐसा प्रतीत होगा कि अरे इसमें तो कोई रस ही नहीं है, ये तो प्रभावशाली ही नहीं है बिल्कुल भी, इसमें कोई ग्लैमर ही नहीं है जिसे आप कहेंगे, क्योंकि ऐसे व्यक्ति ऐसे होंगे, हो सकता है कि वो धनवान ना हो, हो सकता है कि वो दिखने में बहुत सुंदर ना हो, हो सकता है कि वो बहुत बुद्धिमान ना हो। तो इस प्रकार से आपको ऐसे व्यक्ति प्रतीत नहीं होंगे। किंतु आपको ये समझना चाहिए कि ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वह ही वास्तव में जीवन को उस प्रकार से जी रहे होते हैं जिस प्रकार से कि जीवन को जीना चाहिए। आप उनके जीवन की उत्तमता को उनके मुख पर उपस्थित शांति के द्वारा समझ सकते हैं कि ऐसे जो व्यक्ति होंगे ना उनके मुख पे बहुत शांति रहती है, वो शांत रहते हैं पूरे समय। तो आपको ऐसे लोग जो है समाज के सभी स्तरों पर देखने को मिल जाएंगे। जैसे उदाहरण के लिए आप देख लीजिए, कोई एक गृहिणी है जो कि अपने पति का और अपने बच्चों का बहुत अच्छे से देखभाल किया है जिसने, तो ऐसी ही कोई गृहिणी जो होगी उसका जीवन ऐसा है। या आप देख सकते हैं कोई ऐसा प्रोफेसर हो जिसने कि अपने जीवन भर अपने जो भी उसके छात्र थे उनको पूर्ण श्रद्धा के साथ में पढ़ाया। या आप देख सकते हैं कि किसी संस्था में कोई ऐसा कर्मचारी हो जिसने कि अपने सभी कार्यों का निर्वाह एकदम सही समय पर किया हो, अच्छे से किया हो। या कोई ऐसा सैनिक हो जिसने कि सीमाओं पर अपने राष्ट्र की जो सुरक्षा है वह पूरी लगन के साथ में की हो। तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं उनका जीवन वास्तव में परिपूर्ण है। वो ऐसे व्यक्ति है जो कि आप ऊपर से देखें तो आपको लगेगा कि अरे इन्होंने क्या किया, उन्होंने जीवन में कुछ इनके एक्साइटमेंट ही नहीं है, कुछ उत्तेजना ही नहीं थी इनकी। किंतु वास्तव में ऐसे जो व्यक्ति थे उन्होंने अपने कर्तव्य को देखा और अपने कर्तव्य का निर्वाह उन्होंने पूरी श्रद्धा के साथ में किया। उन्होंने दूसरी चीज़ों पे ध्यान नहीं केंद्रित किया, उन्होंने केवल अपने जीवन में अपनी स्थिति पर ध्यान केंद्रित किया, उसमें ही संतुष्ट रहे और अपने जो कर्तव्य थे उनका निर्वाह ठीक प्रकार से किया। तो इनका जीवन जो है वास्तव में सार्थक रहा। वहीं पे ऐसे व्यक्ति जो कि जीवन में इधर से उधर भटकते रहे, कभी इधर कुछ ढूंढा कि मुझे यहाँ से कुछ उत्तेजना प्राप्त हो जाए या कुछ और कहीं और कुछ ढूंढा कि मुझे वहाँ से उत्तेजना प्राप्त हो जाए या उत्साह प्राप्त हो जाए, ऐसे व्यक्ति का जीवन वास्तव में जो है सफल नहीं रहा, क्योंकि उसको जीवन में कभी शांति प्राप्त नहीं हुई। वो कभी इधर इस उत्तेजना पे गया, कभी उस उत्तेजना पे गया और ऐसे ही बस इधर से उधर कूदता रहा, उसको संतुष्टि कभी प्राप्त नहीं हुई। वहीं पे ऐसे व्यक्ति जो थे उन्होंने एक कार्य को किया, अपने कार्य को, किंतु पूरी लगन के साथ में किया और उसमें संतुष्ट रहे और अपना जीवन जो उन्होंने अच्छे से यहाँ पर उन्होंने बिताया। तो ये बात है जो कि हमें समझनी चाहिए। अब यहाँ पे कुछ लोग ऐसे होंगे जो कि बोलेंगे अरे ये तो आलसी लोग थे, उन्होंने तो बस एक ही कुएं के मेंढक की तरह अपना एक कार्य किया, किंतु वास्तव में ऐसा नहीं होता। दोनों लोगों में बहुत अंतर होता है। जो आलसी व्यक्ति होता है वह कोई कार्य नहीं करना चाहता, तो वो अपने कर्तव्यों का निर्वाह भी ठीक प्रकार से नहीं कर पाता है। जबकि ऐसे जो व्यक्ति होते हैं अपने कर्तव्य को बहुत लगन के साथ में निर्वाह करते हैं। वो वो अपने मन और अपने बुद्धि को बचाए रखते हैं, वो इधर के उधर के विकर्षणों के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं, वो कभी उधर उनसे भटकते नहीं हैं। उनको पता है कि उनको क्या करना है जीवन में और वो उसको करते हैं, अच्छे से करते हैं। स्वच्छ मन होता है उनका, क्योंकि उनका मन स्वच्छ होता है, क्योंकि वो अपने सभी कर्म के फलों को त्याग चुके होते हैं, इसलिए उन्हें पता होता है कि उनका कर्तव्य क्या है और फिर वो अपने कर्तव्य को अच्छे से निभाते हैं। जो आलसी व्यक्ति होगा वह अपने कर्तव्य को ढंग से नहीं निभाएगा, उसको कुछ पता ही नहीं होगा पहले कि मुझे करना क्या है, और वो कुछ भी करेगा तो ढंग से नहीं करेगा। तो उदाहरण ही ले लीजिए आप, जैसे ये जो स्त्री का हमने उदाहरण लिया जो कि गृहिणी थी, उसने जब अपने बच्चों का और अपने पति का निर्वाह अच्छे से किया तो उसको पता था कि उसका कर्तव्य ये है कि उसे अपने परिवार का अच्छे से पालन पोषण करना है, तो इसलिए उसने ऐसा किया। अब ऐसी ही जो गृहिणी होगी वह अन्य विकर्षणों से नहीं प्रभावित होगी, वो ऐसा नहीं होगा कि गपशप में लग जाए या वह धारावाहिक दिखने लग जाए। यदि उसके पास में समय बचता है तो वो अपने समय का उपयोग या तो किसी दूसरे कार्य में करेगी, हो सकता है कि वो नौकरी कर ले या कोई बिजनेस चा, चालू कर ले या वो कुछ और व्यापार करने लगे, तो वो अपना समय उसमें लगाएगी, ना कि गपशप में लगाए या कुछ और विकर्षणों में लगा दे। और यदि उसका जो घर है वो इतना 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 धनवान है या इतना समृद्ध है कि उसको इस प्रकार के कार्य करने की आवश्यकता नहीं है, तो वो अपना शेष समय श्री कृष्ण की पूजा में लगा देगी, व्यतीत करेगी। तो ऐसे व्यक्ति जो होते हैं वो इस प्रकार से होते हैं, उन्होंने कर्म फल को त्याग दिया होता है, इस कारण से उन्हें पता होता है कि उनका कर्तव्य क्या है, वो अपने कर्तव्य पे ध्यान केंद्रित करते हैं और आलतू फालतू की चीज़ों पे ध्यान नहीं देते। इस प्रकार से उनका जो जीवन होता है वह सार्थक हो जाता है। वहीं पे जो व्यक्ति ऐसा है जिसको कि कुछ पता ही नहीं है, वही ऐसा होता है जो कि इधर से उधर कूदता रहता है, कभी इधर आकर्षण की ओर गया, कभी उधर आकर्षण आकर्षण की ओर गया, one high to the other high, जैसे कहते हैं ना कि going from one high to the other high, एक उत्तेजना से दूसरी उत्तेजना से तीसरी उत्तेजना उत्तेजना पे कूदो, क्योंकि किसी से भी उनको संतुष्टि नहीं मिली। जबकि ऐसे व्यक्ति जो होते हैं उनको पता है कि उनका कर्तव्य क्या है, उनको उसी में संतुष्टि मिल रही होती है। तो निरंतर जो संतुष्ट रहता है, जिसको और कुछ ढूंढना नहीं है, विकर्षण नहीं ढूंढ रहा है जो, वह ही व्यक्ति होता है जो कि वास्तव में श्री कृष्ण का भक्त होता है। और जो जो श्री कृष्ण का भक्त बन गया वह वैसे ही संतुष्टि प्राप्त कर लेगा, वो ऐसा ही हो जाएगा। तो जो लोग ज्ञानी नहीं है, जिनको कुछ पता नहीं है, वही ऐसे लोगों को वास्तव में मूर्ख या आलसी समझते हैं। ये वो लोग मूर्ख और आलसी नहीं होते हैं, ये वास्तव में सबसे अधिक ज्ञानवान लोग हैं और ये ही हैं जो कि जीवन को वास्तव में ऐसे जी रहे हैं जैसे कि जीना चाहिए। तो यही संदेश था इस श्लोक में। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।